हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल एवरीडे न्यू में। दोस्तों, फाइनली रेलवे एनटीपीसी भर्ती 2019 की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों, एक एक पॉइंट को अच्छे से समझते हैं कि क्या क्या यहाँ पे बताया गया है, मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, कितना ट्वेल्थ लेवल पे पोस्ट है, कितना ग्रेजुएशन लेवल पे पोस्ट है, सभी चीज़ की जानकारी यहाँ पे हम लोग लेने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोग आरआरबी कोलकाता के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाइएगा। थोड़ा देर के बाद सभी जोन के वेबसाइट पे यहाँ पे ऑफिशियली जारी हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, सी एन नंबर वन दो हज़ार उन्नीस। अब इसमें देखिए centralised employment notice C N number इतना, इसके बाद आपका है क्लिक here to apply. तो अप्लाई तो आपका होने वाला है दोस्तों एक मार्च से ही। तो चलिए सेंट्रलाइज्ड ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे जो आ गई है उसको हम लोग डिटेल में जान लेते हैं। तो पीडीएफ के फॉर्मेट में है, इसको आप लोग को कर लेना होगा डाउनलोड। तो ये डाउनलोड हो चुका है दोस्तों, अब इसको हम लोग ओपन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपका है वो डाउनलोड हो चुका है। देखिए detailed centralised employment notice C N number one दो हज़ार उन्नीस। अब चलिए दोस्तों, जितना भी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो एक एक करके सभी चीज को हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए, तो वेबसाइट पे कब आया है, तो अट्ठाईस दो दो हज़ार उन्नीस को आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका। इसके बाद एक तारीख से आप लोग अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट आपका इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस है। अब यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट बात, first stage computer based exam CBT कब होगा, तो यहाँ पे tentative tentatively scheduled between June to September 2019, यानी कि जून से लेके आपका सितंबर के बीच में एग्जाम यहाँ पे होने वाला है एनटीपीसी का सीबीटी वन का। सीबीटी वन एग्जाम आपका जून से लेके सितंबर के बीच में होने वाला है। अब चलिए आगे इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका टोटल वैकेंसी है जो बताया गया है। तो देखिए फर्स्ट में आपका है under graduate post with minimum educational qualification of twelfth, यानी कि जो कैंडिडेट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास हैं और जिनका उम्र यहाँ पे एज कितना दे दिया गया है, देखिए 18 से 30 वर्ष के लोग ही अप्लाई कर सकते हैं इस वाले पोस्ट के लिए, अंडर ग्रेजुएट वाले पोस्ट के लिए, जहां पे ट्वेल्थ यहाँ पे मांगा गया है। तो देखिए कौन कौन सा पोस्ट है। पहला जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, तो ये आपका पोस्ट है अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट। इसके बाद थर्ड है जूनियर टाइम कीपर, इसके बाद ट्रेन्स क्लर्क, इसके बाद कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क। अब इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे पे स्केल सारा कुछ दिया गया है, कितना आपको वेतन मिलेगा। अब टोटल वैकेंसी देखिए, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का यहाँ पे सबसे ज्यादा है 4319, इसके बाद अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट का 760, इसके बाद जूनियर टाइम कीपर का 17 और इसके बाद ट्रेन क्लर्क का पाँच सौ बानवे और इसके बाद कॉमर्शियल, कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क का यहाँ पे है उनचास सौ चालीस। टोटल मिला के आपके दस हजार छह सौ अट्ठाईस पोस्ट हैं सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ वालों के लिए, यानी कि जो कैंडिडेट ट्वेल्थ पास हैं वो दस हजार छह सौ अट्ठाईस पदों पे आवेदन कर पाएंगे। बाकी दोस्तों इससे हायर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो कैंडिडेट भी इस पोस्ट पे आवेदन कर पाएंगे। अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारा है यहाँ पे दोस्तों जो है ग्रेजुएट लेवल का। तो ग्रेजुएट लेवल पे कितना आया है, तो देखिए इसमें आपका एज क्राइटेरिया सबसे पहले देखिए, ग्रेजुएट लेवल पे आवेदन करने के लिए मिनिमम एज रहना चाहिए 18, मैक्सिमम 33 जनरल कैंडिडेट वालों के लिए। अब टोटल इसमें पोस्ट कितना है, तो ट्रैफिक असिस्टेंट का इसमें पोस्ट है, फिर गुड्स गार्ड का है, फिर senior commercial cum ticket clerk का है, इसके बाद है सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का है, इसके बाद जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट का है, इसके बाद सीनियर टाइम कीपर का है, कॉमर्शियल अप्रेंटिस का है, इसके बाद स्टेशन मास्टर का है। अब इसमें देखा जाए तो टोटल आपकी सैलरी सभी की यहाँ पे बता दी गई है और इसके बाद टोटल वैकेंसीज कितनी कितनी है। ट्रैफिक असिस्टेंट टीए का यहाँ पे अट्ठासी पोस्ट है। गुड्स गार्ड का बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे पांच हजार सात सौ अड़तालीस पोस्ट गुड्स गार्ड का यहाँ पे दे दिया गया है। इसके बाद देखें तो senior commercial cum ticket clerk का यहाँ पे पांच हजार छह सौ अड़तीस पोस्ट। इसके बाद है सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, तो यहाँ पे आपको बता दिया गया है अट्ठाईस सौ तिहत्तर पोस्ट। इसके बाद देखें तो जूनियर अकाउंट असिस्टेंट, तो इसके लिए तीन हजार एक सौ चौंसठ पोस्ट। इसके बाद सीनियर टाइम कीपर के लिए चौदह पोस्ट। इसके बाद यहाँ पे देखें तो कॉमर्शियल अप्रेंटिस के लिए आपका आ गया है दो सौ साठ पोस्ट के आसपास। और इसके बाद स्टेशन मास्टर एएसएम के लिए आपका है छह हजार आठ सौ पैंसठ पोस्ट, यानी कि मैक्सिमम जो आपका पोस्ट है दोस्तों स्टेशन मास्टर का है छह हजार आठ सौ पैंसठ। और उसके बाद सबसे ज्यादा आपका यहाँ पे है फ्रेंड्स जो कि आपका आ गया गुड्स गार्ड का। और ये सारे पोस्ट पे जो डिग्री कर रखे हैं, जो ग्रेजुएशन कर रखे हैं किसी भी फील्ड में या फिर बीटेक बी कर रखे हैं, सारे ही ये चौबीस हजार छह सौ उनचास पदों पे आवेदन कर पाएंगे। फ्रेंड्स देख सकते हो यहाँ पे टोटल पोस्ट आपका चौबीस हजार छह सौ उनचास पोस्ट है जो कि ग्रेजुएट लेवल वालों के लिए दिया गया है। और बाकी जो ट्वेल्थ लेवल वालों के लिए दिया गया है ये ऊपर यहाँ पे आपका मेंशन हो गया दस हजार छह सौ अट्ठाईस पोस्ट। जो तो जो ग्रेजुएट हैं वो भी इस दस हजार छह सौ अट्ठाईस पोस्ट पे आवेदन कर पाएंगे। अब चलिए यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट बातें बताई गई है वो देख लेते हैं। अब लास्ट डेट आवेदन करने का है इकतीस तीन दो हजार उन्नीस, यानी कि इकतीस मार्च आपका लास्ट डेट है। अब देखिए सेम टू सेम वही आज सुबह में जो डिस्कस किया था वही सारा कुछ है इंग्लिश में। स्टेजेस ऑफ एग्जाम, तो स्टेजेस ऑफ एग्जाम में वही आपका सीबीटी वन होगा, सीबीटी टू होगा। इसके बाद एएसएम के लिए आपको वहां पे साइको टेस्ट होता है तो साइको टेस्ट होगा, और बाकी के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होता है वो टाइपिंग टेस्ट होगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद मेडिकल होगा, उसके बाद यहाँ पे मेरिट लिस्ट तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन होगा जो कि चौदह पॉइंट में आपको दिया गया है फॉर्मूला, उसी के हिसाब से आपका होने वाला है। निगेटिव मार्किंग रखी गई है one by third, CBT one CBT two दोनों में आपका one by third negative marking दिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट देखें दोस्तों तो यहाँ पे बोला गया है कि आप लोग जब अप्लाई कीजिएगा तो टेंथ का जो सर्टिफिकेट होगा दोस्तों उसमें जो माता पिता का नाम, जो आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ होगा उसी के हिसाब से आप लोग आवेदन कीजिएगा। एक बात ध्यान में रखिए दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ आपको एक जोन ही सिलेक्ट कर लेना है। इक्कीस जोन टोटल है, इक्कीस जोन में से मात्र एक जोन में ही आपको आवेदन करना है, वरना यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखें दोस्तों तो और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई गई है जो कि हम लोग देख लेते हैं। वैकेंसीज के बारे में यहाँ पे बताया गया, मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे बता दिया गया सभी का कि ए टू आपका किस किस के लिए लिया जाएगा, ए थ्री बी टू, ये सब बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे मेडिकल का। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बातें देख लेते हैं कौन कौन आवेदन कर सकते हैं। तो ऑल इंडिया के लोग, कितने भी राज्य, सभी राज्य के लोग आवेदन आप लोग कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट देखें तो एज लिमिट बता दिया गया है आपका इस तरह से एक सात दो हजार उन्नीस।
यानी एक सात दो हज़ार उन्नीस तक आपको यहाँ पे 18 साल मिनिमम हो जाना चाहिए, तभी आप लोग आवेदन कर पाओगे। अब चलिए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं आ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो कि यहाँ पे एज के लिए और भी बातें बताई गई है। जैसे देखिए ट्वेल्थ पास वालों के लिए 18 से 30 साल रखा गया है। इसके बाद देखें तो एज में रिलैक्सेशन भी दिया गया है, तीन साल ओबीसी के लिए, एस सी के लिए पाँच साल का दिया गया है, बाकी पीडब्ल्यूडी के लिए दस साल और बाकी एक सर्विस मैन के लिए तीन साल। इसके बाद नेक्स्ट देखें तो यहाँ पे आपका आ जाता है ग्रेजुएट लेवल वाले को तो 18 से 33 साल। उसके बाद यहाँ पे सेम टू सेम जैसा सुबह में मैंने बताया था सेम टू सेम वैसा ही है। इसके बाद देख सकते हो कि ओबीसी का तीन साल छूट और एससी एसटी का पाँच साल का छूट यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखें तो उसी तरह से आप लोग देख लीजिएगा इसका। आगे देख लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपका फी के लिए बोला गया है कि जो कैंडिडेट ओबीसी या फिर जनरल कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पे पाँच सौ रुपये लगेगा, बाकी सभी कैंडिडेट को यहाँ पे ढाई सौ रुपये लगेगा। और जो candidate CBT exam CBT one दे देंगे सिर्फ और सिर्फ उन्हीं का पैसा चार सौ वापस हो जाएगा। और इनमें से आप लोग रहिएगा एससी एसटी कैंडिडेट तो आपको ढाई सौ रुपये वापस हो जाएगा सीबीटी देने के बाद। अब पेमेंट कैसे करना है तो net banking, online debit credit card जो से करना है आपको पेमेंट कर देना है। और एसबीआई चालान के माध्यम से भी आप लोग पेमेंट कर सकते हो फॉर्म भरने के बाद। कल से आप लोग फॉर्म आवेदन कर सकते हो दोस्तों। और क्लोजिंग डेट आपका वही है, इकतीस तारीख आपका लास्ट डेट है, इकतीस मार्च लास्ट डेट है आवेदन करने का और जो है फी पेमेंट करने का। वर्टिकल रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस के बारे में आपको सभी को बता दिया है, इंग्लिश में आ गया नोटिफिकेशन, अच्छे से देख लीजिएगा। यहाँ पे आठ लाख से कम आपका होना चाहिए पूरा फैमिली का इनकम, और उसके बाद पांच एकड़ से कम एग्रीकल्चरल लैंड होना चाहिए आपके पास। रेसिडेंशियल फ्लैट आपको एक हज़ार स्क्वायर फीट से कम होना चाहिए। इसके बाद रेसिडेंशियल प्लॉट आपका सौ स्क्वायर यार्ड से कम होना चाहिए। इसके बाद रेसिडेंशियल प्लॉट दो दो सौ स्क्वायर यार्ड से कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इतना भी रहे तो चल जाएगा काम। इसके बाद नेक्स्ट देखें दोस्तों तो आपको और भी इंपॉर्टेंट बात है, जैसे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के बारे में है और भी कुछ कुछ बात यहाँ पे बताई गई है। Persons with benchmark disability PWD के बारे में सारा कुछ इसमें बताया गया है। अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट बातें हैं स्टेजेस ऑफ एग्जाम में। तो एग्जाम में आपका होगा सीबीटी वन। सीबीटी वन में कैसे होगा तो 90 मिनट आपको टाइम मिलेगा। इसमें जनरल अवेयरनेस से 40 क्वेश्चन रहेंगे। जनरल अवेयरनेस कहने का मतलब दोस्तों जीके का प्रश्न इसमें रहेगा, करंट अफेयर्स का प्रश्न रहेगा, जनरल साइंस का प्रश्न रहेगा। इसके बाद मैथमेटिक्स से तीस क्वेश्चन और रीजनिंग से आपके तीस क्वेश्चन, टोटल सौ क्वेश्चन, टाइम आपको नब्बे मिनट मिलेगा। और सीबीटी वन सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट लिस्टिंग के लिए क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, इसका मार्क्स ऐड नहीं होगा मेरिट लिस्ट में। इसके बाद जो कैंडिडेट सीबीटी वन पास करेंगे उनको यहाँ पे सीबीटी टू में नाम आ जाएगा। देखिए मैथमेटिक्स में सारा कुछ आपका सिलेबस दे दिया गया है, देख लीजिएगा अच्छे से। सिलेबस के लिए अलग से वीडियो लाऊंगा, उसमें डिटेल्ड आपको बता दूंगा दोस्तों। यहाँ पे रीजनिंग वाले के लिए टोटल सिलेबस दे दिया गया है, जनरल अवेयरनेस के लिए टोटल आपको सिलेबस यहाँ पे दे दिया गया है, देख सकते हो सारा कुछ यहाँ पे दोस्तों। बेसिक साइंस से सब सब कुछ आपको जनरल साइंस से सब सारा चीज से पूछा जाएगा। कंप्यूटर से भी एक दो प्रश्न पूछा जाएगा आपको। यहाँ देख सकते हो जो भी करंट अफेयर से पूछा जाएगा, स्टैटिक जीके से पूछा जाएगा।
इसके बाद देखें तो सेकंड स्टेज इसके बाद होगा सीबीटी वन जो पास करेंगे उसके लिए, और इसमें दोस्तों जितना मार्क्स लगेगा उस, उतना बेटर रहेगा क्योंकि इसी से आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। इसमें भी आपको 90 मिनट टाइम मिलेगा, जिसमें आप लोग देख सकते हो जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन, यानी जनरल अवेयरनेस से 50 क्वेश्चन, करंट अफेयर्स, जीके और जनरल साइंस मिला के 50 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स 35 question, general intelligence and reasoning से 35 क्वेश्चन, टोटल आपके 120 प्रश्न और 90 मिनट। जितना नंबर लाइएगा इसमें से उसी के हिसाब से आपका मेरिट लिस्ट तैयार हो जाएगा। इसमें भी आपको negative marking one by third रखा गया है और टोटल आपका सिलेबस वैसा ही का वैसा ही है। मैथमेटिक्स में आपको टोटल सिलेबस है, जनरल इंटेलिजेंस का आपका टोटल यहाँ पे रीजनिंग का जो जो सिलेबस है वो दिया गया है। इसके बाद जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके और करंट अफेयर्स और जनरल साइंस का जो भी यहाँ पे सिलेबस है सारा कुछ यहाँ पे मेंटेन है और बताया गया है। और जनरल साइंस जो भी पूछा जाएगा आपको टेंथ लेवल का सीबीएसई से पूछा जाएगा, जो आपका बायोलॉजी हो गया, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, ये सब टेंथ लेवल का ही आपको पूछा जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखें तो इसमें और कुछ बातें बताई गई है, जैसे देखिए कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, तो जो आपका स्टेशन मास्टर है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, साइको टेस्ट लिया जाएगा, तो वो कंप्यूटर पे ही साइको टेस्ट होगा स्टेशन मास्टर के लिए। बाकी सभी में कोई में भी साइको टेस्ट नहीं होगा, सिर्फ स्टेशन मास्टर में होगा। और जो दोस्तों आपका जहां पे टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, जो क्लर्क वाला पोस्ट है, उस पर आपको टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो देखिए टाइपिंग टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट किस किस पोस्ट में लिया जाएगा, यहाँ पे क्लियरली बोला गया है कि सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट में, जूनियर क्लर्क वाले में, यहाँ पे आपको सीनियर टाइम कीपर में, जूनियर क्लर्क वाले में, इसके बाद अकाउंट क्लर्क वाले में, इसके बाद जूनियर टाइम कीपर में टाइपिंग स्किल टेस्ट ये सब में लिया जाएगा इतना में। और जिसके बाद आपको इंग्लिश में अगर देना है तो तीस वर्ड प्रति मिनट आपको वहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा, हिंदी में देना है तो पच्चीस वर्ड प्रति मिनट आपको देना होगा कंप्यूटर पे, कंप्यूटर पे ही टेस्ट आपको होने वाला है। और इसके बाद यहाँ पे आपको बोल दिया गया है कि कृतिदेव और मंगल यहाँ पे हिंदी का यहाँ पे फॉन्ट दिया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं तो आपका जब ये सब टाइपिंग ये सब हो जाएगा, इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब देखिए इसमें आपको बोला गया है कि कहां कहां पे टाइपिंग लिया जाएगा, कहां कहां पे टाइपिंग नहीं लिया जाएगा। तो देखिए जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है, इसमें आपको टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट है, इसमें भी टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। जूनियर टाइम कीपर में टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। यहाँ पे है दोस्तों एक आपका ट्रेन, ट्रेन क्लर्क वाला, तो इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट यहाँ से नहीं लिया जाएगा। इसके बाद देखते हैं तो यहाँ पे है कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क, तो इसमें भी आपको टाइपिंग टेस्ट नहीं लिया जाएगा। इसके बाद देखते हैं दोस्तों तो आपका आ जाता है यहाँ पे ट्रैफिक असिस्टेंट, तो ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए आपको कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि यहाँ पे साइको टेस्ट लिया जाएगा ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए। इसके बाद देखें तो गुड्स गार्ड के लिए आपको टाइपिंग टेस्ट नहीं देना है, ना ही आपको साइको टेस्ट देना है। Senior commercial cum ticket clerk, इसमें भी ना टाइपिंग देना है ना आपको साइको देना है। इसके बाद देखें तो सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, तो टाइपिंग टेस्ट देना है। Junior account assistant cum typist, तो इसमें टाइपिंग टेस्ट देना है। सीनियर टाइम कीपर में टाइपिंग टेस्ट देना है। कॉमर्शियल अप्रेंटिस में कुछ भी नहीं देना है यहाँ पे, न टाइपिंग टेस्ट न साइको। इसके बाद देखते हैं तो स्टेशन मास्टर, तो स्टेशन मास्टर में आपको कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि साइको टेस्ट देना है।
अब देखिए यहाँ पे बोला गया है नॉर्मलाइजेशन के बारे में, तो नॉर्मलाइजेशन आपके सीबीटी वन में भी होंगे, सीबीटी टू में होंगे, दोनों ही सीबीटी में आपके नॉर्मलाइजेशन होंगे और ये रूल रहेगा दोस्तों, यही फॉर्मूला के हिसाब से आपका नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे होगा। अब देखिए दोस्तों कैसे अप्लाई करना है, तो यहाँ से सारा कुछ बताया गया है, सब कुछ कल मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा कि कैसे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करें, तो इसलिए हमारे चैनल पर जरूर बने रहिएगा। इसके बाद आपको बोला गया है कि फोटोग्राफ आपका होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में, बीस के बी से पचास के बी से ज्यादा आपका नहीं होना चाहिए। सिग्नेचर आपका होना चाहिए तो दस के बी से चालीस के बी के बीच बीच में ही होना चाहिए। और S C S T candidate हैं उनको यहाँ पे लगेगा दोस्तों, ये क्या कहते हैं, S C S T candidate का यहाँ पे सर्टिफिकेट लगने वाला है आपका जातीय वाला जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, तो उसके लिए 50 के बी से 100 के बी के अंदर तक आपको यहाँ पे डालना है। बाकी ओबीसी कैंडिडेट है उनको अपलोड यहाँ पे नहीं करना है, अभी जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो अपलोड नहीं करना है। एससी एसटी कैंडिडेट है उन्हीं को करना है। और सेंट्रल करना है दोस्तों, सेंट्रल लेवल का, क्योंकि रेलवे सेंट्रल में आता है तो स्टेट लेवल का आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट मत यहाँ पे अपलोड कीजिएगा। इसके बाद आप पंद्रह लैंग्वेज में एग्जाम दे सकते हैं, पंद्रह लैंग्वेजेज में से कोई भी लैंग्वेज आपको पसंद आता है वो आपको सेलेक्ट करना है। इंग्लिश आपको सभी का रहेगा, उसके बाद कोई एक लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा आप लोग, तो दो लैंग्वेज में आपका पेपर होने वाला है। अब देखिए यहाँ पे वैकेंसी टेबल के बारे में बोला गया है, तो आरआरबी का टोटल आपका 21 जोन है, तो 21 जोन में सभी जितना भी वैकेंसी ऊपर दिखाई दिया सभी को यहाँ पे बांटा जाएगा सभी जोनों में दोस्तों। तो वैकेंसी आपकी कम कम सभी जोनों में हो जाएगी। तो इस समय आपको क्या करना होगा, कल के डेट में ही आपका ये आ जाएगा सभी 21 जोनों में कि कितना, किस जोन में कितना कितना वैकेंसी किस किस पोस्ट के लिए दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बातें बोला गया है, देख लीजिए। Once the RRB has been selected primarily registration is completed and registration number is allotted, change of RRB will not be permitted under any circumstances. Clearly यहाँ पे मेंशन है दोस्तों, अगर आप लोग कोई आरआरबी एक सेलेक्ट कर लेते हो, वहां से अगर रजिस्ट्रेशन कर लेते हो तो आप लोग किसी भी हालत में दूसरा जोन आप लोग फिर नहीं सेलेक्ट कर सकते हो, वही आपका परमानेंट जोन यहाँ पे हो जाएगा। और अगर एक रजिस्ट्रेशन आप लोग करके दूसरा रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो उस तरह से डबल रजिस्ट्रेशन के चलते आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए पहले आपको वैकेंसी टेबल देखना है, कल आपको बता दूंगा कि किस जोन में कितना कितना पोस्ट है, इसलिए पहले वैकेंसी टेबल देखिएगा अच्छे से, तभी आप लोग आवेदन करिएगा। माइंड मेकअप करके, हड़बड़ाहट नहीं है कि जल्द से जल्द आपको आवेदन करना है, बहुत अभी समय है, वैकेंसी देख के कि कहां कहां कितना कितना वैकेंसी है तभी आप लोग आवेदन कीजिएगा। तो चलिए, जिन कैंडिडेट को भी अच्छा लगा हो वीडियो जरूर लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि ऑफिशियली यहाँ पे वेबसाइट पे आ चुकी है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया हूं, डाउनलोड करके आसानी से आप लोग अच्छे से पूरा नोटिफिकेशन को देख लीजिए। बाकी कल के वीडियो में आपको बता दूंगा कैसे आपको स्टेट, स्टेप बाय स्टेप आवेदन करना होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।